जितना आप खुद को समझेंगे उतना ही शांत और सहज रहना आपके लिए सहज होगा। हेलो एवरीवन, मैं आपकी दोस्त पुष्पा आपके लिए यूनिक डिजाइन लेके आई हूँ। इस डिजाइन को आप cardigan, jacket, full sweater, baby sweater सभी में डाल के बना सकते हैं। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको सेवन के मल्टीपल में फंदे लेने होंगे, प्लस तीन करना होगा। बारह सिलाइयों का डिजाइन है, मीन्स बारह रो का ये डिजाइन है और उसी बारह रो को बार बार रिपीट किया जाता है। तो इस तरह से ये डिजाइन बनके आता है। तो इजी है और जल्दी बनता भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इस डिजाइन को कैसे बनाया जाता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने seven plus seven plus three seventeen फंदे डाले हैं। फर्स्ट रो फ्रंट से सामने से डलेगा, तो चार फंदा स्टार्टिंग जो है वो हम उल्टा बनाएंगे। चार फंदा उल्टा बनेगा, फिर ऊन पीछे लेके जाएंगे, दो फंदा सीधा, फिर ऊन आगे, पांच फंदा उल्टा, पांच फंदे को उल्टा बनाएंगे, फिर ऊन पीछे लेके जाएंगे, दो फंदा सीधा, फिर ऊन आगे लेके आएंगे, लास्ट में चार फंदा उल्टा। तो इस तरह से फर्स्ट रो कंप्लीट हुआ। पीछे से सारा फंदा उल्टा उल्टा ही बनेगा, प्रत्येक सिलाई बैक साइड। जो मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Like एंड शेयर कीजिए। तो ये सेकंड रो कंप्लीट हुआ, दूसरी सिलाई, थर्ड रो तीसरी सिलाई, वही प्रोसेस है, चार फंदा उल्टा, तीसरी सिलाई फर्स्ट रो की तरह ही बनेगा, चार फंदा उल्टा, फिर उन पीछे लेके जाएंगे, दो फंदा सीधा, फिर उन आगे लेके आएंगे, पांच फंदा उल्टा।
फिर उन पीछे दो फंदा सीधा, उन आगे चार फंदा, लास्ट में ये उल्टा बनेगा। तीसरी सिलाई कंप्लीट हुई। अब चौथी सिलाई सेकेंड रो की तरह पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनेगी। फोर्थ रो कंप्लीट हुआ, चौथी सिलाई। अब पांचवी सिलाई, तो पांचवी सिलाई भी फर्स्ट रो की तरह ही बनेगा। चार फंदा उल्टा, फिर उन पीछे दो फंदा सीधा, फिर उन आगे पांच फंदा उल्टा, फिर उन पीछे दो फंदा सीधा, फिर उन आगे चार फंदा उल्टा। ये पांचवी सिलाई कंप्लीट हुई। अब छठी सिलाई, सिक्स्थ रो, पीछे से सारा फंदा उल्टा बनेगा। ये सिक्स्थ रो कंप्लीट हुआ। फर्स्ट रो सेट करने के बाद हमें ये सिंपल ऐसे ही बनाना है, सीधा पे सीधा, उल्टा पे उल्टा, छह सिलाई। अब सेवंथ रो जो है इसे आप ध्यान से देखिए, इसमें चेंज होगा। अब यहाँ पे तीन फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर उन पीछे लेके जाएंगे, यहाँ दो फंदा का एक करेंगे, फिर उन आगे लेके आएंगे और इस दो का एक करेंगे। पहले इस फंदे को सीधा करेंगे, ये बीच में जो दो फंदा है वो डिवाइड हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पे जाली बनाते हुए दो का एक करेंगे।
सेवंथ रो। तो जाली बनाते हुए यहाँ जो है इधर दो फंदा घटा, इधर दो फंदा घटा, एक फंदा बढ़ा है। तो ये फंदा जो एक मिसिंग है वो आगे सिलाई में जो है एडजस्ट होगा। फिर उन आगे लेके आएंगे, तीन फंदा उल्टा, फिर उन पीछे। अब ये दो जो सीधा बना है इसको हम दो का एक करेंगे, फिर उन आगे लेके आएंगे और यहाँ भी हम इस फंदे को सीधा करेंगे और नीचे से पीछे से इसको हम जाली बनाते हुए दो का एक करेंगे, फिर उन आगे तीन फंदा उल्टा। ये सेवंथ रो से जो है डिजाइन हमें केयरफुली देखना है। सेवंथ रो कंप्लीट हुआ। एट्थ रो, आठवीं सिलाई, पीछे से सारा फंदा उल्टा उल्टा बनेगा। एट्थ रो कंप्लीट हुआ। अब नाइन्थ रो, अब यहाँ पे दो फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर ऊन पीछे लेके जाएंगे। अब यहाँ पे दो का एक होगा, इस तरह से ऊपर से बनाते हुए दो का एक करेंगे तो इस तरह से ये बन के आएगा। फिर ऊन आगे लेके आएंगे, जाली बनाते हुए एक फंदा सीधा, फिर ऊन आगे लेके आएंगे। यहाँ भी इस फंदे को पहले सीधा करेंगे, फिर दो का एक करते हुए जाली बनाते हुए हम दो का एक करेंगे। तो यहाँ भी दो फंदा दो का एक हुआ, यहाँ भी दो का एक हुआ और यहाँ पे जाली बना, यहाँ पे जाली। तो इस सिलाई में जो है ये एडजस्ट हुआ। नाइन्थ नाइन्थ रो जो है उसमें ये एडजस्ट हो गया। फिर उन आगे लेके आएंगे, एक फंदा उल्टा, फिर उन पीछे। अब यहाँ पे दो का एक होगा, दो का एक करते हुए ऊन को हम आगे लेके आएंगे और फिर यहाँ पे एक जाली बन गया, तो ये एडजस्ट हो गया। फिर ऊन आगे लेके आएंगे, पहले इस फंदे को सीधा करेंगे और दो का एक करते हुए जाली बनाते हुए दो का एक करेंगे, लास्ट में दो फंदा उल्टा। तो ये नौवीं सिलाई कंप्लीट हुई। अब दसवीं सिलाई पूरा पीछे से उल्टा उल्टा ही बनेगा।
अब इलेवेंथ रो, ग्यारहवीं सिलाई, इसे ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे दो फंदा उल्टा बनेगा। दो फंदा उल्टा बनाते हुए फिर ऊन पीछे लेके जाएंगे। अब यहाँ पे जो है दो का एक हम नहीं करेंगे, इसे सिंपल एक फंदा ऐसे ही सीधा बनेगा। फिर यहाँ पे ऊन आगे लेके आएंगे, जाली बनाते हुए यहाँ पे तीन फंदा सीधा, फिर ऊन आगे लेके आएंगे। अब यहाँ पे इस फंदे को सीधा करते हुए इस तरह से दो का एक करते हुए यहाँ जाली बनाएंगे। तो यहाँ दो फंदा का एक किया, एक घटा तो यहाँ पे ये बढ़ गया। तो इस तरह से बनेगा। फिर ये सिंपल सीधा बनाएंगे और ऊन आगे लेते हुए यहाँ पे जाली बनाएंगे, दो फंदा सीधा, फिर ऊन आगे लेके आएंगे और यहाँ पे इसे इस तरह से सीधा करते हुए यहाँ पे दो का एक करेंगे, ऊन आगे लेके आएंगे, लास्ट में एक फंदा उल्टा। ये ग्यारहवां सिलाई कंप्लीट हुआ। अब ये बारहवां सिलाई, पीछे से पूरा फंदा उल्टा उल्टा ही बनेगा। तो अब ये बारह सिलाई कंप्लीट हुई और डिजाइन भी कंप्लीट हुआ। तो इसी बारह सिलाई को हमें बार बार रिपीट करना होता है। मेन जो यहाँ पे नीचे छह सिलाई है वो तो सिंपल बनेगा, इस पे हमें कोई भी इतना ध्यान देने की जरूरत नहीं है, बस एक बार सेट करना होता है। चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, फिर पांच फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, लास्ट में चार फंदा। सेवंथ रो से जो है डिजाइन वो जाली बनता है, तो जाली बनाते हुए हमें फंदे को एडजस्ट करना होता है, तो उसका हमें ध्यान देना पड़ता है। छह सिलाई जो है उसे हमें ध्यान से बनाना होता है। तो एक बार बन जाए तो फिर माइंड में सेट हो जाता है। अब देखिए यहाँ से फिर यही स्टार्ट होगा। फर्स्ट रो जैसे बना था, चार फंदा उल्टा बनेगा। एक लाइन में बना के दिखाती हूँ। चार फंदा उल्टा, फिर उन पीछे दो फंदा सीधा, उन आगे पांच फंदा उल्टा, फिर ऊन पीछे दो फंदा सीधा, फिर ऊन आगे चार फंदा उल्टा। बस इसी का रिपीटेशन है और बनाएंगे तो और भी आसान लगेगा। बहुत ही इजी है, बहुत ही प्यारा डिजाइन है। देखिए बनने के बाद कितना प्यारा लग रहा है। तो इस तरह से जैसे जैसे ये बढ़ेगा और भी डिजाइन जो है क्लियर देखने में लगेगा। आशा करती हूँ आपको ये डिजाइन पसंद आया होगा। मिलती हूँ एक नए डिजाइन के साथ, तब तक के लिए take care and God bless you all. Thank you.